Student, welcome back to johari paathshala. This is Amit johari sir. मैं जो आज लेके आया हूँ वो jee main की सीरीज का है 2022 के पास्ट ईयर क्वेश्चन। 2021 अगस्त में मॉर्निंग शिफ्ट का जो मैथमेटिक्स का एक पेपर हुआ था उसके मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आया हूँ so that you can learn. इस समय सबसे इंपॉर्टेंट आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन प्रैक्टिस करना ही है और जितने ज़्यादा हो सके आपको मॉक टेस्ट को ज़्यादा प्रैक्टिस करना है। अल्टीमेटली वन वर्ड में अगर बोलूँ तो इस समय आपकी क्वेश्चन प्रैक्टिस करना, आपको problem solving skill को इम्प्रूव करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो एग्जाम हॉल में जाने के बाद आप क्वेश्चन से स्ट्रगल करते हैं, थ्योरी आपको बहुत याद रहती है, कई बार आप कर चुके होते हैं, लेकिन उसके बावजूद आपको क्वेश्चंस में प्रॉब्लम आती है क्रैक करने में। तो उसको इम्प्रूव करने के लिए बहुत ज़रूरी है आप ज़्यादा से ज़्यादा अपना एक्सपोजर बढ़ाएं डिफरेंट डिफरेंट, अ, एग्जाम्स अटेंड करके, बहुत सारे मॉक टेस्ट और jee main के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो चलिए बिना डिले के स्टार्ट करते हैं 2021 31 अगस्त मॉर्निंग शिफ्ट के मैथ्स के पेपर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो उसमें क्वेश्चन था sum of term of series. मुझे एक सीरीज दी हुई है, मुझे इसकी 10 टर्म्स का सम निकालना है। ऐसे क्वेश्चन जो सीरीज में होते हैं one upon this, one upon this, ऐसे सीरीज को क्रैक करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप होती है कि आप उसकी जनरल टर्म को क्रैक डाउन करें। First if you have crack the general term, आपका काम बहुत आसान हो जाता है। तो सबसे पहले तो हम इसकी जनरल टर्म को क्रैक करते हैं। तो इसकी जनरल टर्म मैंने देखी कि ऊपर 3 है और नीचे 1 2 है। तो अगर मैं 1 को एन बोलता हूं, अगर मैं 1 को एन बोलूं तो नीचे मैं एन स्क्वायर लिखूंगा, 2 को मुझे एन प्लस 1 लिखना पड़ेगा और 3 को क्या लिखना पड़ेगा, टू एन प्लस वन। तो इस टाइप से मेरी जनरल टर्म तो क्रैक हो गई। और ये क्या दिया हुआ है, मुझे इसका जो फाइंड करना है वो है sigma of this from n equal to 1 to tenth, मतलब इस सीरीज का मुझे सम कैलकुलेट करना है 10 टर्म्स का। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट मेरी सीरीज का जनरल टर्म मैंने क्रैक कर लिया, which is the most important step. अब मुझे सीरीज के जनरल टर्म को बहुत सिंप्लीफाइड करके लिखना है। तो सिंप्लीफाइड करके अगर मैं लिखूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, sigma n equal to 1 to 10 bracket. आप इसको पार्शियल फ्रैक्शन में लिख सकते हैं इस टाइप से। जैसे ही आप इसको देखेंगे तो आपको आइडिया लग जाएगा। ये अगर ये आपको आइडिया नहीं भी लगता है तो जैसे हम इंटीग्रेशन में पार्शियल फ्रैक्शन लिखते थे एन इक्वल टू 1, तो इसको आप ए और बी लेके ले सकते हैं और फिर आप ए और बी की वैल्यू फाइंड करेंगे जैसे इंटीग्रेशन के पार्शियल फ्रैक्शन में करते थे। You will get your कोफिशिएंट वन वन आ जाएगा। अब यहाँ पर आप जब पहुँच जाते हैं तो आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज करनी है कि n इक्वल टू वन रख के देखते हैं तो क्या मिलेगा, one upon one square minus one upon two square. ये कब आया, जब मैंने n इक्वल टू वन रखा। N इक्वल टू टू रखेंगे तो क्या आएगा, one upon two square minus one upon three square. अगर सीरीज में दो ही टर्म होती तो क्या बचता था, प्रीवियस टर्म की लास्ट टर्म और सेकंड टर्म की फर्स्ट टर्म आपस में पूरी सीरीज में एक दूसरे को कैंसिल आउट करने वाली हैं। तो इस पूरी सीरीज का कितने टर्म्स का भी आप सम ले लीजिए, आपको सिर्फ फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म बचने वाली है, बाकी सारी आपस में कैंसिल्ड आउट हो जाएँगी due to plus and minus. तो टेंथ टर्म है तो फर्स्ट टर्म तो हमेशा बचेगी, वन अपॉन वन स्क्वायर मतलब वन, और लास्ट टर्म, लास्ट टर्म यहाँ से निकलेगी एन प्लस वन से, माइनस वहाँ टेन रख दूँगा तो one upon eleven square which is one twenty one. इसका जब एलसीएम लेके सब्ट्रैक्ट करूँगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, one twenty upon one twenty one. तो मुझे आंसर मिल गया बी ऑप्शन। तो बी ऑप्शन मेरा आंसर यहाँ पर आ गया। बहुत इंपॉर्टेंट होता है सीरीज वाली टर्म्स में आप उसकी जनरल टर्म सबसे पहले क्रैक करें और उसके बाद जनरल टर्म को सिंप्लीफाई करके आप देखें कौन-कौन सी टर्म बचेंगी और कौन-कौन सी कैंसिल आउट हो जाएँगी। एंड दैट्स योर क्वेश्चन। चलिए अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये है हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन। जितना ज़्यादा हो सके आपको अपनी problem solving skill को अगर इम्प्रूव करना है तो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन लगाए, लगाइए, सॉल्व कीजिए, मॉक टेस्ट अटेंड कीजिए, जहाँ से भी मिलता है। Second, let the equation of the plane, ये है कोनिक का क्वेश्चन। प्लेन की इक्वेशन हमें बोल रहा है that passes through the point this. ऐसे प्लेन की इक्वेशन निकालनी है जो एक पॉइंट से पास हो रहा है, पी पॉइंट से, उसका कोऑर्डिनेट मुझे दिया हुआ है वन फोर माइनस थ्री। जो प्लेन की इक्वेशन मुझे कैलकुलेट करनी है वो इस पॉइंट से पास हो रहा है। And contains the line of intersection of the planes, और मुझे दो प्लेन दिए हुए हैं, मैं इनको पी वन पी टू बोल देता हूं। पी वन की इक्वेशन मुझे दी हुई है three x minus two y plus four z minus seven equal to zero. Plane two की इक्वेशन भी मुझे दी हुई है x plus five y minus two z plus nine equal to zero. इन दोनों प्लेन को जो लाइन ऑफ इंटरसेक्शन है उससे जो मेरा प्लेन है क्वेश्चन में वो पास हो रहा है। कोई भी प्लेन है, ये दो प्लेन है ऐसे आप देख सकते हैं, इनकी कोई लाइन ऑफ इंटरसेक्शन जो है यहाँ बनेगी जहाँ पर ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ये मैं दिखा रहा हूँ आपको। तो इस लाइन से वो प्लेन पास हो रहा है। तो मुझे दो कंडीशन दे दी गई, मुझे एक ऐसे प्लेन की इक्वेशन निकालनी है जो इस पॉइंट से पास हो रहा है और इन दोनों प्लेन की लाइन ऑफ इंटरसेक्शन से पास हो रहा है।
और उस प्लेन की इक्वेशन आएगी alpha x plus beta y plus gamma z plus three, और मुझे alpha plus beta plus gamma पूछ रहा है वो। तो सबसे पहले तो मुझे उस प्लेन की इक्वेशन निकालनी पड़ेगी जो प्लेन क्वेश्चन में है। अगर वो इन दोनों प्लेन के लाइन ऑफ इंटरसेक्शन से पास हो रहा है तो बहुत सिंपल तरीका होता है, ये आप हमेशा याद रखना, अगर कोई प्लेन दो प्लेन की लाइन ऑफ इंटरसेक्शन से पास हो रहा है तो उस प्लेन की इक्वेशन हो जाएगी lambda times this five y minus two z plus nine equal to zero. कभी भी ये चीज आप नोट कर लो, अगर किसी भी प्लेन को कोई दो प्लेन की इंटरसेक्शन लाइन से पास हो रहा है तो उस प्लेन की इक्वेशन आप ऐसे कैलकुलेट कर सकते हैं। अब इसमें लैम्डा कैलकुलेट करने के लिए मुझे सेकंड गिवन दिया हुआ है वो प्लेन, ये जो प्लेन है वो इस पॉइंट से पास हो रहा है, तो x की जगह वन, y की जगह फोर और z की जगह माइनस थ्री में प्लेस कर देता हूं। X की जगह वन रखूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, three minus eight, four to ज़ा eight minus twelve minus seven plus lambda, x की जगह वन, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी प्लस थ्री टू ज़ा six plus nine equal to zero. अब मुझे सिर्फ कैलकुलेट करना है नाइनटीन और twenty, twenty seven minus three minus twenty four plus lambda fifteen plus twenty thirty five plus one thirty six equal to zero. मैं इसको इस साइड ले जाता हूं तो लैम्डा की मेरी वैल्यू क्या आ जाएगी, twenty four upon thirty six, twelve to ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स। तो ये आ गई मेरी लैम्डा की वैल्यू। मैं लैम्डा की वैल्यू यहाँ डाल देता हूँ, यहाँ सब्सटीट्यूट कर देता हूँ, तो मेरी प्लेन की इक्वेशन क्या मिल जाएगी, जो मुझसे क्वेश्चन पूछ रहा है, three x minus two y plus four z minus seven plus lambda, यानी two upon three times x plus five y minus two z plus nine equal to zero. I just need to solve. Three three ज़ा nine x plus two x eleven x minus six y plus ten y plus four y, four three four ज़ा twelve minus four eight z minus twenty one plus eighteen minus three equal to zero. Upon जो थ्री आएगा वो इस साइड जीरो में जाके कैंसिल आउट हो जाएगा। ये आ गई मेरी प्लेन की इक्वेशन जो मुझे क्वेश्चन वो पूछ रहा था। लेकिन अब इस क्वेश्चन में जो एमसीक्यू पूछा गया है वो alpha plus beta plus gamma की वैल्यू है। Alpha plus beta plus gamma eleven plus four fifteen plus eight twenty three, तो मेरा आंसर क्या आ जाएगा, ट्वेंटी थ्री।
तो आप इस क्वेश्चन में एक चीज याद रखिए कि अगर कोई भी प्लेन दो प्लेन के लाइन ऑफ इंटरसेक्शन से पास हो रहा है तो उसकी इक्वेशन हमेशा ये होती है P one plus lambda times P two. ये इस क्वेश्चन का आपको नोट करना था इंपॉर्टेंट पॉइंट। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। हर क्वेश्चन के साथ साथ जब मैं सॉल्व कर रहा हूं तो आप भी करते जाइए, और पहले आप ट्राई कीजिए मेरे सॉल्यूशन को पॉज करके। अगर आपको नहीं आ रहा है तो मेरे क्वेश्चन को फिर से रिप्ले कीजिए और उस सॉल्यूशन को देखिए। और उस सॉल्यूशन से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उस सॉल्यूशन में बेस की सर ने ऐसा क्यों किया, तो वो इंपॉर्टेंट बहुत है, क्योंकि वो आपके टूल्स बनेंगे आगे के लिए। जब हम पास्ट ईयर क्वेश्चन या कोई भी क्वेश्चन अटेंड करते हैं तो उस क्वेश्चन को सॉल्व करना ठीक है, लेकिन उसके बाद उस क्वेश्चन से जो हमें मेन कॉन्सेप्ट मिलते हैं कि किस केस में क्या करना है, तो वो हमें यहाँ पर मिल जाता है। जैसे इस क्वेश्चन में था कि प्लेन की इक्वेशन जो दो प्लेन के इंटरसेक्शन ऑफ लाइन से पास हो रहा है, तो उसमें हम क्या करते थे, P one plus lambda times P two. Sheet थोड़ी सी डिसबैलेंस्ड हो रही है, इसको करेक्ट कर लेते हैं थोड़ा सा। अब आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, let f be a non negative function. F एक नॉन नेगेटिव फंक्शन है। अगर वो चाहते इसको सीधे सीधे पॉजिटिव फंक्शन भी लिख सकते थे। इन डोमेन दे रखा है मुझे 0 1, दोनों इंक्लूडेड हैं, एंड ट्वाइस डिफरेंशिएबल है 0 1 में। 0 1 में ये दो बार डिफरेंशिएट भी हो सकता है। ठीक है, क्वेश्चन को पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट एक आ, बहुत आ, कहते हैं आर्ट है। पूरे क्वेश्चन को आप एक एक फुल स्टॉप तक पढ़िए, उसका मतलब समझिए, वो मतलब ही आपको बताएगा कि आपको आगे इसको कैसे सॉल्व करना है। इफ ये दिया हुआ equal to this between 0 and 1 and f zero equal to 0 मुझे दिया हुआ है, तो मुझे ये फाइंड करना है limit x tend to 0 1 upon x square into integration of this. अब मुझे जब फाइनली सॉल्व करना है उसके लिए मुझे गिवन क्या दिया हुआ है, integration of 0 to x under root of 1 minus f dash t का स्क्वायर अंडर रूट के अंदर, और ये इक्वल है इंटू डी टी, और ये इक्वल है integration of 0 to x f t d t. जब ऐसे इंटीग्रेशन दिए जाते हैं तो इस ऐसे इंटीग्रेशन को सॉल्व करने के लिए, क्योंकि ये आपका गिवन डेटा है, गिवन डेटा में ही आपके वो चाबी मिलेगी जिससे आपका ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। गिवन डेटा बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। तो यहां पर हम यूज करेंगे लेबनिट्स ने जो हमें सिखाया कि अगर आपको ऐसा सॉल्व करना है तो लेबनिज डिफरेंशिएशन रूल आप यूज कर लीजिए। मतलब वो बोलता है ऐसे इंटीग्रेशन को ऑन डिफरेंशिएटिंग बोथ साइड कर दीजिए, डिफरेंशिएट करने के लिए आप डायरेक्टली उसमें लिमिट लगा दीजिए। That is said by the Leibniz differentiation. ऐसे डेफिनेट इंटीग्रेशन को अगर आपको डिफरेंशिएट करना है जो फंक्शंस की फॉर्म में दे रखे हैं, डायरेक्टली आप उसके लिमिट पुट कर दीजिए। तो पहले मैं लिमिट पुट करता हूं तो मुझे क्या मिल जाएगा, under root of one minus f dash x का square equal to f x, क्योंकि एफ जीरो तो जीरो है, यहाँ पर जो एफ जीरो आने वाला है दोनों साइड में वो जीरो हो जाएगा, तो मुझे फाइनली इक्वेशन ये मिल जाएगी बाय लेबनिज डिफरेंशिएशन। अब मुझे बहुत सिंपल है, अब मुझे स्टॉप स्टेप्स को फॉलो करना है, तो मैं दोनों साइड का स्क्वायर कर दूंगा तो मुझे मिल जाएगा ये एफ डैश एक्स का whole square equal to f square x. अब मैं इसको इस साइड, इसको इस साइड ट्रांसपोज कर दूंगा तो one minus f square x equal to f dash x का होल स्क्वायर। अब मैं क्या करूंगा, इसको स्क्वायर रूट, स्क्वायर को इधर स्क्वायर रूट में ले आता हूं। अब उसके बाद इस पूरी टर्म को डिनोमिनेटर में ले जाता हूं तो मुझे फाइनली क्या मिल जाएगा, f dash x upon one minus f square x equals to one. ये मुझे मिल गया। आपको सारी स्टेप्स क्लियर हो रही हैं, आई थिंक क्लियर हो रही होंगी क्योंकि मैं हर स्टेप में आपको tips भी बताता जा रहा हूं। अब इस स्टेप को देखने के बाद मुझे एक ही ख्याल आता है कि अब मुझे इसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा on integrating both the side, इसलिए दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर देते हैं dx का, इसीलिए मैंने इसको इस फॉर्म में बनाया है। अब यहाँ पर इसको इंटीग्रेट करने के लिए तो x हो जाएगा इंटीग्रेशन प्लस c रख देते हैं इक्वल टू, इसको इंटीग्रेट करने के लिए मैं सब्स्टिट्यूशन का यूज करूंगा। एफ एक्स को मैं ले लूंगा t, मैं यहां आपको दिखाता हूं, एफ एक्स को मैं ले लूंगा t, तो f dash x d x क्या हो जाएगा डी टी, तो ऊपर का पार्ट डी टी हो गया, तो ये हो जाएगा integration of d t upon one minus t square. ये किसका इंटीग्रेशन होता है, साइन इनवर्स टी का, तो x plus c equal to मुझे मिल गया साइन इनवर्स टी। ठीक है जी। अब मैं यहां पर क्या रखूंगा जो मुझे कंडीशन दे रखी हुई है, एफ जीरो इज जीरो, तो एफ जीरो को जब मैं जीरो रखूंगा तो एफ जीरो कहाँ गया मेरा, एफ जीरो जब मैं एक्स की जगह जीरो रखूंगा तो मुझे टी भी जीरो मिलेगा, तो at x equal to zero t भी जीरो है, तो एक्स इक्वल टू जीरो रखा तो c इक्वल टू टी भी जीरो है, तो सी आ गया आपका जीरो। तो साइन इनवर्स टी, मैं थोड़ा सा इसको रब कर लेता हूं, तो बच्चों यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर सी जीरो मिल गया तो साइन इनवर्स टी डायरेक्टली किसके इक्वल हो जाएगा, एक्स के। तो sine inverse t equal to x. तो यहाँ से मुझे टी का वैल्यू मिल गया साइन एक्स। मुझे टी का वैल्यू क्या मिल गया, साइन एक्स। अब मेरा काम आसान हो गया। अब जो मुझसे वो पूछ रहा है मैं डायरेक्टली उसको हिट करूंगा। ये पहला जो गिवन डेटा दे रखा था वो इसलिए दे रखा था कि आप यहाँ तक पहुंच पाएं। अब मुझे क्या कैलकुलेट करना है, limit x tends to zero one upon x square और ऊपर क्या है zero to x f t d t. तो एफ टी क्या हो जाएगा, टी तो साइन एक्स आ गया, तो एफ टी क्या हो गया साइन एक्स डी एक्स और अपॉन में वन अपॉन एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर मैंने यहाँ लिख दिया। अब मैं इसके इंटीग्रेशन को सॉल्व करता हूँ तो मुझे क्या मिल जाएगा, minus cos x upon x square. X equal to zero रखने से ये जीरो बाई जीरो फॉर्म बन रही है, तो मैं इसको डिफ्रेंशिएट करूँगा। तो मैंने डिफ्रेंशिएट किया तो मुझे क्या मिला, minus sine x upon, sorry इसको डिफ्रेंशिएट किया तो ये plus sine x upon two x आ गया। अभी भी ये जीरो बाय जीरो फॉर्म बना हुआ है, ठीक है जी। अभी भी ये जीरो बाय जीरो फॉर्म बना हुआ है। तो limit x tends to zero, मैं इसको फिर डिफ्रेंशिएट करूंगा तो ये हो जाएगा cos x upon two. X equal to zero रखूंगा तो मेरा आंसर क्या आ जाएगा, वन अपॉन टू। तो मेरा आंसर आ गया D option is the correct option, one upon two. तो इसमें मुझे क्या समझ में आया कि जो मैंने पहले गिवन डेटा था उसको मैंने सॉल्व किया और इसमें मैंने Leibniz theorem, Leibniz differentiation theorem का यूज किया कि डेफिनेट इंटीग्रेशन को हाउ टू डिफरेंशिएट। ठीक है जी, चलिए इसके आगे चलते हैं, इसको रब कर लेते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है हर क्वेश्चन से आप कुछ लर्न करें, क्योंकि जितना अच्छे से आप लर्न करेंगे हर क्वेश्चन से उतना ज़्यादा आपको सीखने को मिलेगा और उसी से आपकी problem solving skill क्लियर हो जाती है। जो आप एग्ज़ाम हॉल में डरते हैं कि यार प्रॉब्लम्स नहीं हो रही हैं, इतना थ्योरी पढ़ लिया, सब बार बार रिवाइज कर लिया, बट मेन के एग्ज़ाम की प्रॉब्लम क्रैक नहीं हो रही हैं, क्योंकि आप जब प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे थे तो आपने प्रॉब्लम सॉल्व करने के साथ एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि सॉल्व करने के लिए जो कॉन्सेप्ट आप यूज़ कर रहे हैं, किस कंडीशन में क्या हो रहा है, उसको आप माइंड में एज ए अपने की पॉइंट्स बिठाते जाइए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Let A and B be two vector such that modulus of 2a plus 3b equal to modulus of 3a plus b. अब मुझे गिवन क्या दिया हुआ है, गिवन डेटा बहुत इंपॉर्टेंट होता है, उसी के अंदर सारी चाबियाँ होती हैं जिससे आप क्वेश्चन को सॉल्व कर पाए। Mod of two A vector plus three B vector is equal to मुझे दिया हुआ है mod of three A vector plus B vector. अब आगे देखते हैं, and angle between A and B sixty degree. तो ए अगर ये है और बी वेक्टर ये है तो इनके बीच का एंगल मुझे सिक्सटी दिया हुआ है। तो यहाँ से मैं अगर A vector dot B vector calculate करूँ तो वो मुझे क्या आ जाएगा, A into B cos sixty which is one upon two. First equation मैं बिना एरो के साथ कर रहा हूँ तो इस, मैं उसका मतलब है उसका मैग्नीट्यूड शो कर रहा हूँ। और क्या दिया हुआ है, वन अपॉन एट वेक्टर ए का यूनिट वेक्टर है, वो बोल रहा है वन अपॉन एट ए वेक्टर एक यूनिट वेक्टर है। यूनिट वेक्टर कौन होते हैं, जिसका मैग्नीट्यूड वन होता है, तो इसका मतलब इसका मैग्नीट्यूड वन है। अब वन अपॉन एट तो मैग्नीट्यूड ऑलरेडी है, तो इसको आप बाहर ले सकते हैं as per the vector theorem. तो मैग्नीट्यूड ऑफ ए क्या आ जाएगा, वन अपॉन एट बाहर लिया, उस साइड मल्टीप्लाई में ले गए एट को, तो ये मिल गया आपको ए का मैग्नीट्यूड आपको पता हो गया बाय गिवन थिंग्स। तो गिवन थिंग देखिए कितनी इंपॉर्टेंट है, एक एक की पॉइंट्स को आप जैसे गिवन पॉइंट्स को ब्रेक कर रहे हैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट डेटा हाथ लगते जा रहा है। अब मुझे कैलकुलेट करना है मॉडुलस ऑफ बी वेक्टर। अब मैं कैसे करूंगा, मैंने सारे गिवन का यूज कर लिया, एक गिवन रह गया यूज करने के लिए। तो मैं जब भी मुझे मॉडुलस दिया जाता है तो की पॉइंट क्या है, मोस्ट प्रोबेबली आप दोनों साइड का स्क्वायर कीजिए, क्योंकि मुझे आपको डायरेक्टली मॉडुलस दे रखा है। When we square the things, तो टू ए का square, A plus B whole square से ब्रेक होगा, एल्जेब्रा सेम रहेगा। तो ए टू ए का होल स्क्वायर, तो किसी भी वेक्टर का स्क्वायर करेंगे तो ए डॉट ए और किसी भी वेक्टर का अपने आप से डॉट प्रोडक्ट डायरेक्टली उसके मैग्नीट्यूड का स्क्वायर होता है। तो मैं उसमें टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करूंगा। टू ए स्क्वायर, सॉरी टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, four A square three B square यानी nine B square plus two A B, three to ज़ा सिक्स टू ज़ा twelve, A vector dot B vector equal to में थ्री ए का square nine A square plus B का square B square plus three to ज़ा सिक्स ए डॉट बी। मैं आपको फिर रिपीट कर देता हूं ये के की पॉइंट, किसी भी वेक्टर का स्क्वायर आप करते हैं तो उस वेक्टर का स्क्वायर डायरेक्टली उसके मैग्नीट्यूड के स्क्वायर के इक्वल होता है, क्योंकि जो सेम वेक्टर होते हैं उनके बीच में एंगल जीरो होता है। तो डॉट प्रोडक्ट भी आप करेंगे तो एंगल जीरो की जगह वन आ जाएगा। तो A dot A dot A is always equal to A square. अब हम यहाँ पर इसको ट्रांसफॉर्म करते हैं, मैथमेटिक्स शुरू हो गया। तो मैथमेटिक्स करते हुए हम देखेंगे सबको उस साइड ले जाते हैं, तो ये हो गया फाइव ए स्क्वायर Minus eight b square minus six a dot b equal to zero. मुझे ए का मैग्नीट्यूड पता है और ए डॉट बी भी पता है, ए बी अपॉन टू, तो मैं फाइव इंटू ए स्क्वायर यानी एट का square minus eight b square as it is minus six a b upon two, a b upon two मतलब eight into b upon two, क्योंकि मुझे मॉड ऑफ ए ऑलरेडी मैंने गिवन से कैलकुलेट कर लिया था। Sixty four into five three twenty minus eight b square, ये हो गया minus twenty four b equal to zero. अब मुझे इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को ठीक से फ्रेम करना है तो मैं सबको ट्रांसपोज कर देता हूँ। तो eight b square plus twenty four b minus three twenty equal to zero. अब बन गया क्वाड्रेटिक। क्वाड्रेटिक सॉल्व करना आप जानते ही हैं, सब में कॉमन फैक्टर एट है तो उसको रिड्यूस कर लेते हैं। वाई डिवाइडिंग विद ए, तो ये बचेगा b square plus three b minus forty equal to zero. अब इसको हम सॉल्व क्या करेंगे, बाय स्प्लिटिंग मिडिल टर्म। तो बाय स्प्लिटिंग मिडिल टर्म्स के लिए मुझे दो मिडिल टर्म मिल गई, फोर्टी का एट और फाइव, एट फाइव ज़ा फोर्टी और eight five, eight minus five three b. जैसे ही आप ऐसे करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, यहाँ पर आप क्या रखेंगे, plus, uh, eight b minus five b. तो आपको दो ब्रैकेट मिल जाएंगे, बी प्लस एट का और बी माइनस फाइव का इक्वल टू ज़ीरो। अब इस ब्रैकेट से आप जब सॉल्व करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, b equal to minus eight और b equal to five. Magnitude of any vector can not be a negative, तो उसको आप हटा देंगे, निग्लेक्ट कर देंगे, और b minus five equal to zero रखेंगे तो b इक्वल टू फाइव। तो आपका सी ऑप्शन आंसर आपको मिल गया। तो देखिए गिवन डेटा का यूज, गिवन डेटा जो आपको दिया जाता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि वही है जिससे आपके क्वेश्चन सॉल्व होंगे। बीच में थोड़े बहुत कॉन्सेप्ट से उसको रिलेट करना पड़ेगा। तो मैंने एक एक गिवन डेटा को डिकोड किया, वहां से मुझे ये सारी चीज़ें मिल गई। तो क्वेश्चन सॉल्व करते समय मैं बार-बार आपसे बोल रहा हूँ, सॉल्यूशन से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ऐसा क्यों किया गया, क्योंकि वही आपके की पॉइंट आपको आगे के लिए स्टोर करना है कि जब भी आपको वैसे केस मिलते हैं तो आपको की पॉइंट आपके पास स्टोर हो गए हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, अपनी नेक्स्ट स्लाइड पे। ये आ गई हमारी नेक्स्ट स्लाइड। ये क्या बोल रहा है question, फंक्शन दिया हुआ है f x equal to this is not differentiable at exactly. मुझे एक फंक्शन दिया हुआ है और मुझसे पूछा गया है कि ये फंक्शन कितने पॉइंट पे डिफरेंशिएबल नहीं होगा। ये हम क्वेश्चन एप्लीकेशन ऑफ डिफरेंशिएशन में भी करते हैं कि वो किस किस पॉइंट पे डिफरेंशिएबल नहीं होगा। तो पहले तो मैं फंक्शन लिखता हूं क्योंकि मुझे एक ही चीज गिवन है, तो मेरा पूरा डेटा और पूरी जो माइंड की मेहनत है वो इसी में लगेगी। तो सबसे पहले मैंने लिखा x square minus two x minus three और e to the power nine x square minus twelve x plus four. कभी भी ऐसे क्वेश्चन आए जिसमें इस टाइप से फंक्शन दिया हो और आपसे किसी भी टाइप का क्वेश्चन पूछा हो डिफरेंशिएबिलिटी के अलावा भी, तो इसमें हमारे को किस पे कोर फोकस होना चाहिए कि ये फंक्शन कब पॉजिटिव वैल्यूज अप्रोच करेगा, कब नेगेटिव वैल्यूज अप्रोच करेगा और कब ये जीरो हो जाएगा। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, ऐसे फंक्शन को हमेशा डिकोड करने के लिए बहुत सारे क्वेश्चन में आपको हमेशा याद होना चाहिए कि सबसे पहला आपका ड्यूटी है कब फंक्शन नेगेटिव वैल्यूज एक्वायर करेगा, कब पॉजिटिव और कब वो जीरो हो जाएगा। ये सबसे पहली चीज है। तो अगर मैं इसको सिंप्लीफाई करके लिखूं तो मैं कैसे लिख सकता हूं, ये क्या हो जाएगा x minus one into x minus three, क्योंकि मैं टू एक्स को लिख सकता हूं क्या, three minus one minus three plus one, तो ये बन जाएगा मेरा x minus three into x plus one, x square minus three x plus x minus two x, yes correct है, मोड का साइन लगा देते हैं। और ई के ऊपर जो आपको दिख रहा है वो डायरेक्टली परफेक्ट स्क्वायर है थ्री एक्स माइनस टू का। स्क्वायर्स आर ऑलवेज पॉजिटिव, तो मैंने वहां पर वो मॉडुलस साइन हटा ही दिया है। अब आते हैं हम इसको देखने के लिए कि हमें ये फंक्शन डिकोड करना है कि ये कब नेगेटिव, कब पॉजिटिव और कब जीरो को एक्वायर करेगा। अगर मैं देखूं यहां पर ये फंक्शन तो हमेशा पॉजिटिव आएगा, तो पॉजिटिव नेगेटिव यही बताएंगे आपको, x माइनस थ्री और x plus one. Baby curve use कर सकते हैं आप, बेबी कर्व, मैं उसको गलती से बार बार बेबी कर्व बोल जाता हूं। आप देखेंगे यहां पर सबसे पहली लिमिट जो आपको मिलेगी वो मिलेगी आपको माइनस थ्री से लेके इन्फिनिटी तक। माइनस थ्री से लेके इन्फिनिटी तक ये फंक्शन क्या रहेगा, माइनस थ्री आप रखेंगे, ये रखेंगे, दोनों नेगेटिव आएंगे, माइनस फोर माइनस फोर रख के देख लीजिए, तो ये हमेशा आपको पॉजिटिव फंक्शन मिलेगा।
दूसरी लिमिट अगर आप देखेंगे माइनस वन से लेके थ्री तक आप जब रखेंगे, आप माइनस टू रख के देख लीजिए या वन रख के देखिए, वन ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, हमेशा ये फंक्शन आपको नेगेटिव मिलेगा। और तीसरा आपका आता है minus infinity to minus one, आप देख लीजिए ये आपको हमेशा पॉजिटिव वैल्यूज देगा। माइनस टू पे आप देख लीजिए फिर यही वैल्यू आ जाएंगी। तो ये आपके तीन वैल्यूज आ गए फंक्शन के, तीन कंडीशंस बन गए, आपने उनके जो <clears throat> x की वैल्यूज के डोमेन थे वो कैलकुलेट यहां से कर लिए हैं। अब मुझे देखना है कि इनमें से कौन से पॉइंट हैं जिस पे ये डिफरेंशिएबल नहीं होगा। तो उसको चेक कराने के लिए मैं एफ एक्स को y ले लेता हूं और दोनों साइड का लॉग ले रहा हूं मैं। तो लॉग ऑफ y, लॉग यहां जब हम लेंगे तो log a into log b into log c है। By logarithmic formula log a into log b into log c क्या होता है, log a plus log b plus log c। तो मैं इसको प्लस में लिखता जाता हूँ, log of x minus three plus log of x plus one plus log, ये पावर आगे आ जाएगी और log ही वन होता है, तो ये सिर्फ मुझे मिलेगा इसका स्क्वायर। अब मुझे जब ये डिफ्रेंशिएट करना है तो डिफ्रेंशिएट जब मैं करूंगा तो क्या मिलेगा, one upon y d y by d x, यह आ जाएगा one upon x minus three plus one upon x plus one और इसका two into three x minus two into three, तो ये सिक्स हो जाएगा। अब इसका डिफरेंशियल अगर आप देखें x इक्वल टू थ्री रखा अगर आप रख देते हैं तो ये इनफाइनाइट हो रहा है, पॉसिबल नहीं है। तो हमेशा अगर आप माइनस वन रखते हैं तो ये पॉसिबल नहीं है। तो माइनस वन एंड थ्री ये दो पॉइंट आपको मिले डोमेन में जिसपे इसका डिफरेंशियल नहीं होगा। तो दो पॉइंट्स मिले, मतलब सी ऑप्शन इज करेक्ट। इसमें अगर आपको पॉइंट पूछे जाते हैं तो वो भी हमने निकाल लिए हैं, माइनस वन एंड थ्री पे ये डिफरेंशिएबल नहीं होगा। ठीक है जी, क्लियर हुआ होगा, इसलिए मैंने इसको काफ़ी सिंप्लीफाई करके किया है। हर क्वेश्चंस में बहुत इंपॉर्टेंट है, टिप्स को आप अच्छे से करें, अच्छे से सीखें, वो की पॉइंट्स को ज़्यादा ध्यान दें एज कंपेयर टू सॉल्यूशन, क्योंकि सॉल्यूशन आगे जाने के बाद आप ही को करना है। ये क्वेश्चन एज इट इज़ नहीं आएंगे और एज इट इज़ भी आ जाएंगे तो इसमें कुछ ना कोई ट्विस्ट होगा, वो ट्विस्ट को भी आप पकड़ पाएँ, इसके लिए मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ उसके की पॉइंट्स पे ध्यान दीजिए कि सॉल्व करते समय सर क्यों कर रहे हैं ऐसा, और ऐसे केसेस में ऐसा करना होता है तो वहां पे आप उसको की पॉइंट करके मार्क कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, three numbers are in increasing geometric progression मुझे दे रखा है।
तीन नंबर्स हैं जो increasing geometric progression, geometric progression, increasing geometric progression क्या होता है, इसमें धीरे धीरे नंबर इंक्रीज होते जाते हैं। जैसे पहला टू है, लेट अस सपोज, uh, आर को हम टू ले लेते हैं, पहला टू है, दूसरा फोर हो गया, फिर एट हो गया, इंक्रीजिंग ऑर्डर में नंबर जाएँगे, that is called the increasing GP. With common ratio R दिया हुआ है, ठीक है। If the middle number is doubled, अगर उसके मिडिल नंबर को डबल किया जाए, क्वेश्चन को मैं एक एक लाइन पढ़ के डिकोड कर रहा हूं, वही आपको सीखना भी है। Then the new numbers are in an AP with common difference D. ठीक है भाई, अब मुझे एक और हिंट दी हुई है, if fourth term of GP is three R square, जो फोर्थ टर्म है जीपी की वो मुझे दी हुई है फोर आर स्क्वायर, सॉरी नहीं थ्री आर स्क्वायर ही दिया हुआ है। तो इसकी थर्ड टर्म क्या हो जाएगी, आर का डिवीजन थ्री आर, इसकी एक पहले की टर्म सेकंड टर्म क्या हो जाएगी थ्री, इसकी एक पहले की टर्म फर्स्ट टर्म क्या हो जाएगी थ्री अपॉन आर। ये मुझे मिल गई मेरी ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन सीरीज। अब मैं इसके एक एक लाइन जो मैंने पढ़ी हुई है गिवन जो क्वेश्चंस में दिया हुआ है उसको डिकोड करूंगा। इसलिए मैं बोलता हूं क्वेश्चन को आराम से पढ़ें, वहां आपको स्ट्रेस बहुत होता है, लेकिन आप भूलें नहीं, वो स्ट्रेस तभी रिलीव होगा जब आप क्वेश्चन को सक्सेसफुली सॉल्व कर पाएंगे। तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है शांति से क्वेश्चन को अच्छे से रीड कीजिए। तो पहले तो मैंने ज्योमेट्रिक सीरीज निकाल ली, अब मुझे वो दे रखा है कि इस ज्योमेट्रिक सीरीज की अगर मिडिल टर्म, ये तीन नंबर लेते हैं, इस तीन नंबर का मिडिल टर्म को डबल कर दो, तो three upon R as it is रहा, ये हो गया six, three R as it is रहा। तो उसने बोला ये हो जाएगा ए पी और इसका कॉमन डिफरेंस क्या होगा डी। मैंने ये भी डिकोड कर लिया। अब मुझे डिकोड करते ही सारे गिवन खत्म हो गए। अब मैं इस पे फोकस करूंगा, इसका कॉमन डिफरेंस क्या होगा, second term minus first term या फिर third term minus second term, यही होगा डी। बस इसी को मुझे अब सॉल्व करना है। तो मैंने इन दो टर्म को सॉल्व किया तो मुझे क्या मिला, six R minus three equal to three R square minus six R. सबको उस साइड ट्रांसपोज कर दिया तो three R square minus twelve R plus three equal to zero मिला। मैंने थ्री से इसको डिवाइड करके ट्रांसफॉर्म कर लिया लोअर फॉर्म में, minus four R plus one equal to zero. अब मैं डायरेक्टली इसको फॉर्मूला से सॉल्व कर लेता हूँ, ठीक है। तो आर इक्वल टू आ जाएगा माइनस बी यानी plus four plus minus under root of B square यानी फोर का square sixteen minus four A C आ रहा है फोर अपॉन टू। तो ये मुझे मिल गया फोर प्लस माइनस ये आएगा twelve which is two root three.
upon two. ठीक है जी। अब मैं इसको सिंप्लीफाई करके मुझे आर की वैल्यू मुझे मिल गई two plus minus root three. अब मुझे यहां पर फिर उस गिवन डेटा का यूज करते हुए प्लस माइनस में से कोई एक वैल्यू मुझे यहां लेनी है। अब उसने मुझे बोला है इंक्रीजिंग जीपी, मतलब आर की वैल्यू पॉजिटिव मुझे लेनी पड़ेगी हायर साइड। तो यहां से आर की वैल्यू उसके क्या हो जाएगी, r equal to two plus root three. और डी कैलकुलेट करने के लिए मैं यही वैल्यू पुट कर दूंगा three into R minus six, तो मेरा डी कितना आ जाएगा six minus six zero three root three. मुझे आर मिल गया, मुझे डी मिल गया। अब मुझे सिर्फ उसको कैलकुलेट करना है क्योंकि वो मुझसे पूछ रहा है आर स्क्वायर माइनस डी कितना होगा। तो इसका स्क्वायर क्या हो जाएगा, a square plus b square plus two a b, two two ज़ा four root three minus d three root three, four plus three seven plus root three. मुझे ऑप्शन में है yes, third option is correct, B option is correct, sorry B option is correct मुझे मिल गया। तो आपने देखा यहाँ मेरी स्टाइल में क्वेश्चन के हर क्वेश्चंस में मुझे सबसे इंपॉर्टेंट, और सभी जानते हैं लेकिन यूज और फॉलो करना भूल जाते हैं स्ट्रेस के कारण, एग्जाम हॉल में बैठा पीयर प्रेशर। लेकिन आप एक चीज याद रखिए, जितना प्रेशर आप लेंगे उतना आपका टेंशन और बढ़ेगा। तो आप अपने आप को समझाएं कि क्वेश्चन रीड करना प्रॉपरली, एक एक लाइन, और उससे क्या डेटा मुझे मिल रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है to enhance your problem solving skill. Problem solve तभी होगी जब प्रॉब्लम में दिए गए हिंट जो क्वेश्चन की फॉर्म में हैं वो आप ठीक से डिकोड कर पाएं, तो प्रॉब्लम आपके लिए बहुत कम हो जाएगी। तो अल्टीमेटली जब आपसे क्वेश्चन आराम से सॉल्व होंगे तो आपका पीयर प्रेशर का जो स्ट्रेस है वो भी रिड्यूस हो जाएगा। तो बहुत इंपॉर्टेंटली ध्यान करिए, ध्यान रखिए इस बात का, क्वेश्चन को रीड करना बहुत इंपॉर्टेंट है, उसकी एक एक लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ही मुझे आंसर तक ले जाएगी। अब आते हैं इंटीग्रेशन का एक सम दिया हुआ है, इसको मुझे इंटीग्रेशन को सॉल्व करना है। क्या इंटीग्रेशन दे रखा है मुझे आई की फॉर्म में, integration of d x upon one by fourth root of x minus one का क्यूब और एक्स प्लस टू की पावर फाइव। अब इस क्वेश्चन को देख के इसको डिकोड करने के लिए आप सबसे पहले क्वेश्चन में देखिए ये दोनों इक्वेशन लीनियर फॉर्म में दी हुई हैं, तो डायरेक्टली मैं इसको टी ले सकता हूं, लेकिन उससे मुझे कुछ फायदा नहीं होगा। तो मैंने क्या किया, यहां पर इस इंटीग्रेशन को अलग-अलग लिखा पहले मैंने, x माइनस वन की पावर थ्री बाय फोर और x प्लस टू की पावर फाइव बाय फोर। अब मुझे इसको इसकी नीचे ले जाना है, तो मैं क्या करता हूँ, multiply by x minus one power five by four, divide and multiply मैंने कर दिया। तो अब मेरा इंटीग्रेशन क्या हो गया, ये एज इट इज़ हो गया डी एक्स अपॉन दिस, तो मैं इसको लिख दूंगा as a whole power five by four, और ये क्या हो जाएगा, x माइनस वन का स्क्वायर। ऐसा मैंने क्यों किया, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया ये लीनियर फॉर्म में दिया हुआ है। जब इक्वेशन लीनियर फॉर्म में दी जाए और उसको u अपॉन वी मेथड से आप सॉल्व करो तो आपको आंसर में नीचे स्क्वायर में टर्म मिलती है, जो मैंने यहाँ कन्वर्ट करके ले आया हूँ। अब मुझे सिर्फ इतना करना है कि x plus two upon x minus one को t ले लेना है, तो मुझे क्या मिल जाएगा, u अपॉन v से, अ, d t equal to x minus one का स्क्वायर, फिर ऊपर लूँगा तो x minus one as it is, x plus two का differentiation one minus x plus two as it is, x plus one का डिफरेंशिएशन वन, ये कितना आ जाएगा, minus three upon x minus one का होल स्क्वायर। तो मुझे क्या मिल जाएगा, डी एक्स की जगह इंटू डी एक्स की जगह minus one upon three d t, यहाँ पे मुझे मिल गया। ये की वैल्यू क्या आ गई, minus one upon three d t. तो ये बहुत सिंप्लीफाई हो गया। This integration is equal to minus one upon three into d t upon t to the power five by four. अब आपको पता है इसके साथ क्या करना है, t to the power minus five by का इंटीग्रेशन करना है और लास्ट में टी की वैल्यू जो आपने ली थी वो एज इट इज पुट कर देना है। तो you will get your answer as C. ठीक है जी, मैं इसी के साथ आगे सीरीज में पूरे मैथ्स के मॉक टेस्ट और पूरे मैथ्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और physics के मैथमेटिक्स एंड physics को jeemain 2022 बहुत अच्छे से याद रखिए, उसका सारा मटेरियल मैं यहाँ लाके सॉल्व करने वाला हूँ और इम्पॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक tips भी देने वाला हूँ। जो आपकी सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है problem solving skill, जो अभी हमें ज़रूरत है, उसको बहुत इम्प्रूव करेगी। neet वालों के लिए मैं physics के काफ़ी important previous year questions, papers, mock test यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ। साथ-साथ मैं रिव्यूज़ पूरा physics का और मैथमेटिक्स का रिवीजन सीरीज भी कंटिन्यूअसली पोस्ट करता जा रहा हूँ।
मेरी आपसे उम्मीद है कि आपको लेक्चर समझ में आया होगा। नहीं आता है, कहीं भी प्रॉब्लम आ रही है, आप मुझे कमेंट में लिखें, but please like, share and subscribe and don't forget to press the bell icon to get the latest notification. Thank you.